एक ऐसी लड़की जिसने कभी उस खेल को खेलना छोड़ दिया जिस खेल की वजह से आज वह सुर्खियां बटोर रही हैं। इंडियन shooter manu bhaker ने हिस्ट्री क्रिएट कर दी है। मनु ओलंपिक में bronze medal जीतने वाली पहली इंडियन फीमेल शूटर बन चुकी हैं। क्या आप जानते हैं कि आज इंडिया का इतना नाम रोशन करने वाली manu bhaker ने फैसला ले लिया था कि वह यह खेल छोड़ देंगी? आपको जानकर काफी हैरानी होगी कि इनकी लाइफ में एक बार ऐसी सिचुएशन आई थी जब उन्होंने कसम खा ली थी कि वह कभी शूटिंग रेंज में नहीं जाएंगी। तो फिर ऐसा क्या हुआ जो एक बार फिर से वह रेंज में उतरी और इंडिया को बारह साल बाद टेन मीटर एयर पिस्टल में फर्स्ट bronze medal जिताया। तो चलिए जानते हैं। अठारह फरवरी दो हज़ार दो Haryana Jhajjar में पैदा हुई manu bhaker इंडिया का इतना नाम रोशन करेंगी या तो यह उन्होंने खुद भी नहीं सोचा था और ना उनके पेरेंट्स ने सोचा होगा। लेकिन हाँ, वह सपोर्ट, वह हिम्मत और manu bhaker का अपना खुद का भरोसा जरूर उनके साथ था, जिस वजह से आज यह पॉसिबल हो पाया। अगर बात करें उनके पेरेंट्स की तो वह अपनी पेरेंट्स की इकलौती बेटी है और उनका एक भाई है। उनके पिता का नाम है Ram Kishan Bhaker और मम्मी का नाम है Sumedha Bhaker. Manu bhaker पढ़ाई में हमेशा अच्छी थी, यानी कि एथलेटिक कैरियर से पहले अकादमिक में भी उनका काफी अच्छा इंटरेस्ट था। ऐसा नहीं है कि उन्होंने सिर्फ खेल में ही अपना हाथ आजमाया और वहीं पर इंटरेस्ट दिखाकर जीत हासिल की, बल्कि वह अपने एकेडमिक कैरियर में भी काफी ज्यादा होनहार हैं। वही नहीं, सिर्फ चौदह साल की एज में manu bhaker ने इस बात का फैसला कर लिया था कि वह शूटिंग में अपना हाथ आजमाएंगी और यह उनके पिता का वह भरोसा था जब उन्होंने अपनी बेटी को एक बार बोलने से ही हाथ में पिस्टल पकड़ा दिया। manu bhaker उस जगह से आती है जिस जगह से काफी सारे बॉक्सर और रेसलर निकले हैं, यानी Haryana से, लेकिन इन्होंने शूटिंग में अपना करियर बनाने का फैसला लिया। बैडमिंटन हो या टेनिस या फिर मार्शल आर्ट, हर खेल में काफी अच्छी परफॉर्म करने के बाद शूटिंग में इन्होंने काफी ज्यादा नाम कमाया। सबसे पहले बात करें उनके एकेडमिक कैरियर की तो उन्होंने दो हज़ार इक्कीस में lady Shri Ram college Delhi university से अपनी पॉलिटिकल साइंस में डिग्री हासिल की। इसी के साथ वह इस वक्त भी पंजाब यूनिवर्सिटी से पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की पढ़ाई कर रही हैं। अब बात करें उनके एथलेटिक कैरियर की तो उन्होंने जहां इतने सारे गेम्स में अपना हाथ आजमाया तो उसके बाद उन्होंने दो हज़ार सोलह के रियो ओलंपिक खत्म होने के ठीक बाद इस बात को ठान लिया कि वह भी ओलंपिक में जाना चाहती है और वह भी ऐसे गेम के लिए जिसके अंदर पहले ऐसा ना हुआ हो। इस वजह से उन्होंने शूटिंग चुना। चौदह साल की उम्र से ही manu bhaker shooting की प्रैक्टिस करने लगती हैं। दो हज़ार चौबीस paris olympics में जहां आज उन्होंने झंडे गाड़ दिए हैं तो उनकी यह मेहनत रातों रात की नहीं है बल्कि सालों की है। दरअसल manu bhaker की तरफ ध्यान सभी का तब गया जब दो हज़ार सत्रह की नेशनल शूटिंग चैंपियन में manu bhaker ने ओलंपियन और पूर्व वर्ल्ड नंबर वन हिना सिद्धू को चौंका दिया। manu bhaker ने ten metre air pistol fire में सिद्धू के रिकॉर्ड को तोड़ते हुए दो सौ बयालीस का रिकॉर्ड स्कोर बनाया और एक साल बाद manu bhaker सिर्फ सोलह साल की एज में कॉमनवेल्थ गेम में गोल्ड मेडल जीतने वाली सोशल मीडिया सेंसेशन बन गई, जिसके बाद इंटरनेट पर उनका काफी नाम हुआ। ये एक तरीके से उनका टर्निंग पॉइंट था जब लोग उनके बारे में जानने लगे, उनके बारे में बातें करने लगे, लेकिन उनका गोल तो ओलंपिक में जाना था। manu bhaker को बहुत सारे अवार्ड मिले हैं, जैसे कि दो हज़ार बीस में ministry of youth affair and sport के तरफ से उन्हें अर्जुना अवार्ड मिला। इसके बाद उन्हें बेस्ट यंग एथलीट अवार्ड मिला दो हज़ार में। इसके बाद उन्होंने एशियन गेम हो या कॉमनवेल्थ गेम, हर तरफ अपने झंडे गाड़े और कई मेडल्स हासिल किए। और फिर आया साल 2020 का टोक्यो ओलंपिक, जहां पर पहली बार manu bhaker भी पहुंची। manu bhaker काफी उम्मीदों के साथ यहां गई थी। उनका यह पहला ओलंपिक गेम था, हालांकि यहां उनकी उम्मीदें टूट गई। दरअसल यहां पर वह अपनी गलती की वजह से नहीं हारी थी, बल्कि उनके परफॉर्मेंस के दौरान उनके पिस्टल में आई खराबी के कारण उन्हें हार का सामना करना पड़ा और इसी हार के कारण वह इस गेम को छोड़ने वाली थी। यही नहीं, टोक्यो ओलंपिक के बाद उन्होंने अपनी शूटिंग गन को 25 दिनों तक हाथ भी नहीं लगाया और वह इस सदमे से उभरने के लिए केरल के चिराई में अपनी फैमिली के साथ वेकेशन मनाने चली गई। लेकिन जब उन्होंने एक महीनों तक शूटिंग प्रैक्टिस नहीं की तब उन्हें लगने लगा कि वह शूटिंग के बिना नहीं रह सकती। और रिसेंटली उन्होंने जियो सिनेमा के साथ दिए गए एक इंटरव्यू में इसी बात को साफ किया है कि वह भगवत गीता में काफी विश्वास रखती हैं और जब टोक्यो ओलंपिक में वह हार गई थी तो भगवत गीता ने उन्हें काफी ज्यादा सहारा दिया। और फिर आया 2024 का पेरिस ओलंपिक, जहां पर manu bhaker ने इंडिया को पेरिस ओलंपिक में पहला मेडल जिताया। यही है पेरिस ओलंपिक की पहली मेडलिस्ट manu bhaker की कहानी। आपको कैसी लगी कमेंट में अपनी राय जरूर दें।